सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारे हिंदी सीरीज के इस वेबिनार में। आज के वेबिनार में हम डिस्कस करने वाले हैं कंपैरेटिव Relative Strength के एडवांस कॉन्सेप्ट्स। कुछ ही हफ्तों पहले हमने एक वेबिनार किया था कंपैरेटिव Relative Strength के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में। उसके बाद कमेंट सेक्शन में आप सभी ने हमें लिख के बताया कि आप एडवांस कॉन्सेप्ट भी सीखना चाहेंगे, इसीलिए ये वेबिनार हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो भी आप इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं, because starting में हम थोड़ा रिवीजन करेंगे, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। और अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आता है उसके बाद जाके आप प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं।
This webinar and all the information contained herein is for educational purposes only and should not be construed as trading or investment advice. Streak AI Technologies does not provide any trading or investment advice.
सो आइए इस वेबिनार को शुरू करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन से टॉपिक्स हम कवर करेंगे इस वेबिनार में। सबसे पहले हम रिवाइज करेंगे कंपैरेटिव Relative Strength, उसके बाद कंपैरेटिव Relative Strength के प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखेंगे, confirming breakouts with relative strength, divergence with relative strength, strategy examples देखेंगे, Scanner एग्जाम्पल देखेंगे और अंत में इस वेबिनार को कंक्लूड किया जाएगा। सो, प्राइस का जो स्ट्रेंथ होता है उसके दो, आ, दो तरीके होते हैं मेजर करने के, कंपेयर्ड टू हिस्टोरिकल प्राइस जिसका एग्जाम्पल है RSI, and compare to other stock और इंडेक्स जिसका एग्जाम्पल है कंपैरेटिव Relative Strength, जो कि हम आज इस वेबिनार में देखने वाले हैं। सो, एक इजी एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको ये समझाना चाहूंगा। मान लीजिए कि किसी स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है, राइट, तो उसको उसका परफॉर्मेंस कैसे मेजर किया जाए, उसको दो तरीके से आप मेजर कर सकते हैं। या तो आप देख सकते हैं कि प्रीवियस एग्जाम में उस स्टूडेंट ने कितना स्कोर किया था और इस एग्जाम में कितना स्कोर किया है, राइट। तो वो हो गया compare to historical price of the same stock का एग्जाम्पल, राइट। एंड दूसरा ऑप्शन क्या है, उसी स्टूडेंट के परफॉर्मेंस को आप क्लास के बाकी स्टूडेंट से कंपेयर कर सकते हैं, राइट। तो वो हो गया कंपैरेटिव Relative Strength. आप उस स्टॉक के प्राइस के को दूसरे स्टॉक या फिर इंडेक्स के परफॉर्मेंस से कंपेयर कर रहे हैं। सो I hope ये डिफरेंस, uh, क्लियर है। बहुत ही सिंपल डिफरेंस है, नथिंग कॉम्प्लिकेटेड। अगर आपको डाउट आ रहा है तो कमेंट में मुझे पूछिए, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। सो, इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है? Very simple, stock A divided by stock B. अभी स्टॉक बी जो है वो एक इंडेक्स भी हो सकता है, for example Nifty. Next slide में हम इसी का एक एग्जाम्पल देखने वाले हैं। सो आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने प्लॉट किया हुआ है Adani enterprise divided by Nifty का chart, which is relative performance chart of Adani enterprise. ये चार्ट देखकर हम ये कह सकते हैं कि काफी टाइम तक अदानी एंटरप्राइज ने निफ्टी को आउट परफॉर्म किया था इस रीजन में, यहां से लेकर के यहां तक। बट कुछ हफ्तों से अभी जो है अदानी एंटरप्राइज फिलहाल निफ्टी को अंडर परफॉर्म कर रहा है, बिकॉज ये चार्ट जो है नीचे की तरफ जाता हुआ दिख रहा है हमें। So I hope, uh, relative strength आपको समझ आ गया है। आइए अब हम इसके कुछ, uh, एडवांस कॉन्सेप्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। Confirming breakouts with relative strength. So सबसे पहले तो जान लेते हैं कि ब्रेकआउट क्या होता है। स्टॉक में जब भी ब्रेकआउट होता है तो हम ये मानते हैं कि स्टॉक का प्राइस जो है उसी डायरेक्शन में एक नया ट्रेंड फॉर्म करेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड था और ये एक फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन है या फिर डाउन ट्रेंड लाइन है, और उसके ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे ट्रेंड जो है रिवर्स हो गया, ऊपर की तरफ कंटिन्यू हुआ, राइट। सेम वे इंडिकेटर्स में भी ब्रेकआउट होते हैं एंड जैसे कि आप नीचे यहां पे देख पा रहे हैं ये इस स्टॉक का relative strength, comparative relative strength indicator है और यहां पे भी हमें साथ-साथ में ब्रेकआउट होते हुए दिख रहा है। सो Relative Strength का जो ब्रेकआउट होता है, कंपैरेटिव Relative Strength का ब्रेकआउट, वो हमें ये बताता है कि चांसेस है कि स्टॉक जो है आउट परफॉर्म करता रहेगा इंडेक्स को या फिर अपने पीयर स्टॉक्स को, राइट। सो इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को अगर हम कंबाइन कर दें तो हमारी सक्सेस होने के प्रोबेबिलिटीज जो है बढ़ जाती है, यानी कि ट्रेंड जो है ब्रेकआउट की डायरेक्शन में जाता रहे उसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है हमें, बिकॉज इंडिकेटर ने भी यहाँ पे ब्रेकआउट का कंफर्मेशन दिया हुआ है। सो, इसी कॉन्सेप्ट को कैसे यूज करके ट्रेडिंग करना है, कैसे Scanner बनाना है, कैसे इस प्रकार के स्टॉक्स को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो हम आगे चल के देखने वाले हैं। सो Scanner एग्जाम्पल 1, इस Scanner के थ्रू आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे इस प्रकार के स्टॉक्स जिसमें एक डाउन ट्रेंड था, उसके बाद डाउन ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ स्टॉक में as well as Relative Strength में। सो, ये आपको देख के थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, बट डू नॉट वरी, आपको ये पूरा बनाने की जरूरत नहीं है। I will just explain you, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा स्टेप बाय स्टेप कि ये किस प्रकार से फंक्शन कर रहा है। उसके बाद मैंने ऑलरेडी ये डिस्कवर सेक्शन में Streak प्लेटफॉर्म पे फीड करके रखा हुआ है। जैसे ही आप प्लेटफॉर्म पे जाएंगे वहां पे आपको ये रेडीमेड बना हुआ मिल जाएगा। आप चाहे तो वहां पे जाके आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं या फिर एज इट इज भी आप इस Scanner को चला के देख सकते हैं। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये कैसे काम कर रहा है, इन कंडीशंस का मीनिंग क्या है, ये जानना तो बहुत ही जरूरी है, right. So nothing complicated, very simple. So यहां पे मैं कह रहा हूं पीरियड मैक्स 20 हाई माइनस 11।
यानी कि इस रीजन में जो भी हाई बना हुआ है वो होना चाहिए lower than period max 20 high minus 31 इस रीजन के हाई से। सो, इस रीजन का हाई जो है कम होना चाहिए इस रीजन का हाई से। सेम वे इस रीजन में जो हाई बना है वो कम होना चाहिए इस रीजन के हाई से, सो दैट हमें एक फॉलिंग ट्रेंड मिल सके, राइट। सो वो यहां पे बनाया हुआ है हमने। And then breakout condition finally यहां पे बनाया हुआ है कि period max 11, uh, period max 20 close minus 11 lower than, all right. So यहां पे हमने, uh, close higher than period max 15 minus 11 ये कह के हम यहां पे बता रहे हैं कि अभी जो क्लोज प्राइस है क्लोज 0 वो जो है period max 15 minus high minus 1, यानी कि यहां पे इस रीजन में जो भी हाई बना हुआ है उसको क्रॉस कर चुका है, वो बता रहा है हमें ये लाइन, राइट। अब यहां से जो है हम Relative Strength पे आ जा रहे हैं। सो Relative Strength क्या होता है? Close divided by close price of index. हमने यहां पे रेफरेंस लिया है निफ्टी को। So period max 20 close minus 11 divided by, uh, close of Nifty index. So हम कह रहे हैं कि Relative Strength जो है वो भी फॉलिंग है। इस रीजन में जो हाई बना है वो कम है, इस रीजन में जो Relative Strength बना है वो कम है इस रीजन के Relative Strength से, और इस रीजन में जो Relative Strength बना है वो कम है इस रीजन के Relative Strength से। सो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। एक बार मैं फिर से, अ, क्विकली रिपीट कर देता हूं। फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन में हम चेक कर रहे हैं कि हाई यहां पे जो बना हुआ है वो कम है इस हाई से, और यहां पे इस रीजन में जो हाई बना है वो कम है इस रीजन के हाई से। और ये लाइन में हम डिफाइन कर रहे हैं ब्रेकआउट कि यहां पे अभी जो क्लोज प्राइस है वो प्रीवियस 15 कैंडल में जो भी हाईएस्ट प्राइस है उससे ज्यादा होना चाहिए। और यहां से जो है हम आ चुके हैं Relative Strength पे। हम कह रहे हैं कि यहां पे जो Relative Strength वैल्यू है वो गिरी है इसके कंपैरिजन में, और यहां पे जो Relative Strength वैल्यू है वो गिरी है इसके कंपैरिजन में। And then finally last line में हम यहां पे ब्रेकआउट डिफाइन कर रहे हैं सेम वे जैसे कि हमने प्राइस ब्रेकआउट डिफाइन किया है। सो, आइए हम, अ, Streak प्लेटफॉर्म पे अब चलेंगे और इसे प्रैक्टिकली बना के, वहां पे ऑलरेडी बना हुआ है, आप, अ, इसको डायरेक्टली जाके वहां पे डिस्कवर सेक्शन में सर्च करके, अ, यूज कर सकते हैं या स्कैनिंग कर सकते हैं। सो, यहां पे मैं जाऊंगा Scanner में, डिस्कवर सेक्शन में, right, and under webinar scanners यहां पे आप मोर पे क्लिक करेंगे। सो, मोर पे जाते ही कंपैरेटिव Relative Strength ब्रेकआउट, इस पे आपको क्लिक करना है। यहां पे ऑलरेडी सारे कंडीशंस बने हुए हैं, आपको इसको बस एक नेम देना है। मैं यहां पे एक नेम कर दूंगा एंड क्लिक करूंगा स्कैन एंड सेव पे। सो, मेरा Scanner रन हो रहा है, यहां पे मुझे रिजल्ट्स भी देखने के लिए मिल जाएगा। हम एक, अ, रिजल्ट को उठाएंगे और उसे चेक भी करेंगे। लेट्स सी, अ, हीरो मोटोकॉर्प, इसका चार्ट हम जाके चेक करेंगे।
सो, यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू चार्ट्स पे मैं आ चुका हूँ और सबसे पहले तो इंडिकेटर अप्लाई कर लेते हैं। इंडिकेटर में हम जाएँगे, यहाँ पे आपको सर्च करना है कंपैरेटिव Relative Strength. सो ये वाला इंडिकेटर आप सिलेक्ट करेंगे। सो, uh, यहाँ पे आपको इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा एंड रिजल्ट में हम एक वेरीफाई कर लेते हैं स्टॉक। सो, ये है हीरो मोटोकॉर्प का चार्ट और यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं, जैसे कि हमने एक्सप्लेनेशन देखा था स्लाइड में, सेम वे यहाँ पे भी हमें एक डाउन ट्रेंड देखने के लिए मिल रहा है स्टॉक प्राइस में, राइट। स्टॉक प्राइस जो कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में था और अभी रिसेंटली इसने ब्रेकआउट यहाँ पे दिया हुआ है। सेम वे इंडिकेटर में भी आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली लोअर हाइज फॉर्म हो रहे थे, डाउन ट्रेंड में था Relative Strength इंडिकेटर भी, एंड uh, उसमें भी हमें यहाँ पे रिसेंटली ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है। सो, इस प्रकार से ये Scanner काम करता है। आप चाहें तो और भी दूसरे स्टॉक्स को वेरीफाई करके चेक कर सकते हैं। इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके हम एक स्ट्रैटेजी भी बनाने वाले हैं और बैक टेस्ट करके चेक करेंगे कि किस प्रकार से परफॉर्म कर रहा है स्ट्रैटेजी। सो, आइए स्ट्रैटेजी को भी देख लेते हैं। इसमें भी आपको ये कंडीशंस बनाने की जरूरत नहीं है, सिंस ये लॉन्ग कंडीशंस है, मैंने ऑलरेडी डिस्कवर सेक्शन में ये बना के रखा हुआ है ताकि आप डायरेक्टली वहां पे जाके उसको रिफर कर सके। सो, आइए फिर से हम चलेंगे Streak प्लेटफॉर्म पे। Streak प्लेटफॉर्म के जाने के बाद आप हम इस बार आप जाएँगे डिस्कवर सेक्शन, स्ट्रैटेजीज के डिस्कवर सेक्शन में। यहां पे मैं सर्च करना चाहूंगा breakout. So basically discover section क्या है कि यहाँ पे आ, हमारे एक्सपर्ट्स ने बहुत सारे रेडीमेड स्ट्रैटेजीज एजुकेशनल पर्पसेस के लिए बना के रखे हुए हैं। तो अगर आप चाहें तो बाकी सारे स्ट्रैटेजीज भी यहाँ पे डिस्कवर कर सकते हैं, राइट। सो सर्च कर लेते हैं हमारी स्ट्रैटेजी जो हम डिस्कस कर रहे हैं इस वेबिनार में। यहाँ पे आप सर्च करेंगे breakout and comparative RS breakout, ये है स्ट्रैटेजी। इस पे आप व्यू बैकटेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको बैकटेस्ट रिजल्ट्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं स्ट्रैटेजी को, सो आप उसके लिए यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे, इसको आप नाम दे देंगे एंड then आप क्लिक करेंगे सेव पे। जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा, यहां पे ये स्ट्रैटेजी अब मेरे अकाउंट में अंडर माई स्ट्रैटेजी सेव हो चुकी है। एक बार और मैं एडिट पे क्लिक करूंगा, सो यहां पे आप देख पाएंगे पूरा कंडीशन मेरे सामने है, time frame including time frame, stocks and everything.
और यहाँ पे कुछ एडवांस ऑप्शंस है, सारा कुछ डिफॉल्ट रखेंगे हम और इसको बैक टेस्ट करके चेक कर लेते हैं कि किस प्रकार से आप भी बैक टेस्ट कर सकते हैं। सेव एंड बैक टेस्ट पे क्लिक करूंगा मैं, बैक टेस्ट हमारा रन होने लगा है और हमें रिजल्ट्स भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो है ये कॉलम हमें रिटर्न्स दिखा रहा है कि कितना रिटर्न्स हमने जनरेट किया होता अगर हमने ये पास्ट में इस स्ट्रैटेजी को यूज किया होता। Wins, losses, winning streak, losing streak, max drawdown, सारी चीजें आपको यहां पे देखने के लिए मिल जाएंगी। अगर आप फर्दर एनालिसिस करना चाहते हैं, मान लीजिए कि, अ, एस बी आई एन पे मैं फर्दर एनालिसिस करना चाहता हूं तो मैं उस पर क्लिक कर सकता हूं। यहां पे आपको ब्रोकरेज टॉगल बटन मिल जाएगा, यहां पे आप क्लिक करके सारे ट्रांजैक्शंस को वेरीफाई कर सकते हैं along with date and time. Each and every transaction has been shown over here. और किस प्रकार का ट्रांजैक्शन था, entry, stop loss, target profit, सारी चीजें यहां पे आपको डिटेल में देखने के लिए मिल जाएगी। So once you are ready to trade, अगर आप चाहते हैं कि इस स्ट्रैटेजी से आप ट्रेड करना चाहें तो आप उन स्टॉक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी आप ट्रेड करना चाहते हैं और उसके बाद डिप्लॉय बटन पे आप क्लिक कर सकते हैं। यहां पे बाकी सारे ऑप्शंस सिलेक्ट करने के बाद आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो फिर आप पेपर ट्रेड कर सकते हैं या फिर लाइव ट्रेड कर सकते हैं। पेपर ट्रेडिंग मोड में रियल कैपिटल नहीं यूज होगा, तो अगर आप कोई भी स्ट्रैटेजी को लाइव मार्केट में टेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है पेपर ट्रेड, राइट। सो ये था ब्रेकआउट कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है अभी भी तो ईमेल आईडी support at the rate Streak dot tech पे आप लिख के बता सकते हैं। सेकेंडली ऑब्वियसली आप कमेंट सेक्शन में भी आप लिख के बता सकते हैं, हम आपके डाउट्स सॉल्व कर देंगे। सो, आइए सेकेंड कॉन्सेप्ट पे हम चलते हैं। अब सेकेंड कॉन्सेप्ट जो कि है divergence with relative strength. So divergence पे भी आ, मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, डिटेल्ड वीडियो जिसमें सारा कुछ डाइवर्जेंस के बारे में कवर्ड है। अगर आप चाहें तो वो भी जाके रिफर कर सकते हैं, राइट। सो यहां पे हम एक टाइप का डाइवर्जेंस डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम रिवाइज कर लेते हैं कि डाइवर्जेंस होता क्या है। सो प्राइस और इंडिकेटर में जब भी new highs and new, new lows form होते हैं और वो एक दूसरे को कंफर्म नहीं करते हैं तो उस कंडीशन को कहा जाता है डाइवर्जेंस कंडीशन। डाइवर्जेंस जो है वो एक अर्ली वार्निंग साइन होती है ट्रेंड रिवर्सल की, राइट। सो, uh, एक एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिखाए हुए हैं, दोनों में आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। ये जो एग्जाम्पल है वो है हिडन बुलिश डाइवर्जेंस, यानी कि स्टॉक ने जो है हायर लो बनाया हुआ है, प्राइस हायर लो बना रही है यहां पे, राइट। ये वाला जो लो है वो इससे हायर है, बट इंडिकेटर ने जो है वो लोअर लो बनाया हुआ है, लोअर लो इंडिकेटर ने बनाया हुआ है, तो ये हो गया हिडन बुलिश डाइवर्जेंस, राइट। इसके बाद चांसेस है कि स्टॉक जो है रिवर्स करेगा ट्रेंड को और अप ट्रेंड में आ जाएगा।
सेकेंड एग्जाम्पल जो यहाँ पे है बेरिश Divergence. बेरिश Divergence में क्या होता है, स्टॉक जो है हायर हाई बनाता है, ये वाला हाई इस हाई से ऊपर है, एंड बट इंडिकेटर जो है वो लोअर हाई बनाता है, ये जो हाई है इंडिकेटर का वो इससे कम है, तो इसे हम कहते हैं बेरिश Divergence. सो हमने बुलिश कंडीशन बाय Strategy तो ऑलरेडी बना के देखी, राइट? इस बार हम बेरिश Divergence बेरिश Strategy भी बना के टेस्ट करेंगे and scanners obviously. So four different type of Divergence होते हैं, bearish Divergence, bullish Divergence, hidden bullish Divergence and hidden bearish Divergence. आप uh, दूसरा वीडियो देख सकते हैं Divergence पे अगर आप डिटेल्ड में सिर्फ Divergence के बारे में ही सीखना चाहते हैं। सो, आइए Scanner पे चलते हैं और इस Scanner को बनाते हैं। ये Scanner के कंडीशंस इतने ज़्यादा बड़े नहीं हैं प्रीवियस Scanner और Strategy के कंपैरिजन में। सो, हम इसे मैनुअली प्रैक्टिकली बना के देखेंगे कि अगर आप खुद के स्ट्रैटेजीज एंड स्कैनर्स भी बनाना चाहते हैं तो कितना ईजिली आप बना सकते हैं। सो, आइए again will go to the Streak platform, scanners में जाऊंगा मैं, क्लिक करूंगा क्रिएट Scanner पे। यहाँ पे आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, futures options, different sectors, but I go with Nifty 50 for now. Time frame choose कर लेते हैं, let's say one day again, and candlestick रहने देंगे। सो आइए Scanner के कंडीशंस बनाते हैं। हमें बेसिकली क्या चेक करना है कि अभी जो हाई है वो प्रीवियस हाई से ऊपर है। सो, उसी कंडीशन को हम सबसे पहले बनाएंगे। हम मैं यहां पे कहूंगा period max 20, high minus 1, higher than period max 20, high minus 21. So basically क्या कहा हमने, यहां पे हमने डिफाइन किया कि इतने 12 कैंडल्स में, अभी जो 20 कैंडल्स है सॉरी, उसमें जो हाई बना हुआ है वो उसके पहले और जो 20 कैंडल्स थे उससे ऊपर होना चाहिए, राइट। अब सेम वे हम Relative Strength के कंडीशंस बनाएंगे जिसमें हम कहेंगे कि अभी जो हाईएस्ट Relative Strength वैल्यू था प्रीवियस 20 कैंडल्स में, लेटेस्ट 20 कैंडल्स में, वो उसके पहले जो भी 20 कैंडल्स थे उससे कम होना चाहिए। सो, आइए इसको भी बना लेते हैं। Very simple, again I will click on add another condition. मैं यहां पे करूंगा period max 20, high minus 1, divided by symbol. अब हमें यहाँ पे निफ्टी का हाई चाहिए, डिवाइड करना है निफ्टी के हाई से स्टॉक के हाई को। सो यहाँ पे सिंबल फंक्शन का यूज करेंगे और निफ्टी 50 टाइप करेंगे, निफ्टी 50 सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे मैं अगेन हाई माइनस वन, राइट, ये होना चाहिए लोअर देन। सो यहाँ पे डालेंगे लोअर देन पीरियड मैक्स। अगर आप ये खुद नहीं बनाना चाहते हैं तो डू नॉट वरी, आप जस्ट वीडियो को देख लें। अ, मैंने इसको भी डिस्कवर सेक्शन में आपके लिए डाल के रखा हुआ है, तो आप वहां पे डायरेक्टली रिफर कर सकते हैं। High minus twenty one divided by symbol Nifty and, uh, इसमें भी वापस हम डालेंगे high minus twenty one, right. So ये हमारा कंडीशन यहाँ पे रेडी हो चुका है। हम इसे नाम देके अब स्कैन कर सकते हैं। Click on scan and save. Okay, name already exist, so यहाँ पे मैं कुछ नंबर दे दूंगा इसको, स्कैन एंड सेव। सो यहाँ पे हमें रिजल्ट्स देखने के लिए मिल चुके हैं। और आइए वापस से एक स्टॉक को चुनते हैं और उसको वेरीफाई करके देख लेते हैं। एशियन पेंट्स को ले लेते हैं। So let's go here, Asian Paints, okay, daily chart. So आपको मैं ड्रॉ करके दिखा देता हूं। यहाँ पे जो हाई बना हुआ है वो ऊपर की तरफ बना हुआ है, बट इंडिकेटर में क्या हुआ है, जो हाई है वो लोअर हाई बना हुआ है, राइट। सो यहाँ पे हमें बेरिश डाइवर्जेंस की कंडीशन देखने के लिए मिल रही है। इसी प्रकार से आप बाकी सारे टाइम फ्रेम्स या फिर सेक्टर्स जिस पे भी आप चाहें स्कैनिंग करके चेक कर सकते हैं। अब हम इसी कॉन्सेप्ट को लेकर के एक स्ट्रैटेजी डेवलप करेंगे और इसी दौरान मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फीचर और दिखा दूं प्लेटफॉर्म पे। मुझे ये कंडीशंस वापस बनाने की ज़रूरत नहीं है, अगर मैंने एक बार बना ली है। मैं क्या कर सकता हूं, सिंपली क्लिक कर सकता हूं कन्वर्ट इनटू स्ट्रैटेजी पे और ये जो Scanner है स्ट्रैटेजी में कन्वर्ट हो जाएगा।
यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक टेक लाइव का ऑप्शन भी दिया हुआ है। सो सपोज आप मैनुअली स्कैनिंग नहीं करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो सिस्टम है ऑटोमेटिकली आपके लिए स्कैनिंग करे और आपको रिजल्ट्स के अलर्ट्स देता रहे आपके मोबाइल फोन पे या फिर पीसी पे, तो आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं क्लिक कर सकता हूं टेक लाइव पे। यहाँ पे अलर्ट फ्रीक्वेंसी सिलेक्ट करनी है, यानी कि कितना फ्रीक्वेंटली आप चाहते हैं कि स्कैनिंग हो। मान लीजिए कि आप चाहते हैं हर फाइव मिनट्स पे Scanner ऑटोमेटिकली रन हो और आपको अलर्ट्स मिले, तो आप फाइव मिनट सिलेक्ट कर लें, या फिर आप चाहते हैं ज्यादा फ्रीक्वेंटली हो, वन मिनट के लिए आप जा सकते हैं और टेक लाइव पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो Scanner है लाइव हो जाएगा। फिलहाल हम इस Scanner को कन्वर्ट करने वाले हैं Strategy में, so I will click on convert into strategy. So time frame हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे, हम यूज करने वाले हैं फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। कुछ स्टॉक्स यहाँ पे ऐड कर देते हैं एंड, uh, यहाँ पे हम क्वांटिटी सिलेक्ट कर लेंगे। Let's say I want to trade hundred quantity and since ये बेरिश डाइवर्जेंस कंडीशन है तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे सेल पोजीशन। कंडीशंस यहाँ पे बनी हुई है, मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है कि किस प्रकार से ये कंडीशंस काम करती हैं। सो एग्जिट कंडीशन हम डालेंगे। Let's say I want to exit if, uh, two percent stop loss is hit और six percent target is hit, right. And advance section में कुछ चेंजेस करेंगे। ये एम आई एस Strategy है, सो मैं इसको एम आई एस कर दूंगा and then now we are finally ready to backtest this strategy and check the performance. So मैं इसको एक नाम दे देता हूं and then will click on save and backtest. तो हमारा बैकटेस्ट रन होने लगा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पे हमें रिजल्ट्स भी देखने के लिए मिल चुके हैं। अगेन आप डिटेल में एनालिसिस करना चाहते हैं तो इसको क्लिक कर सकते हैं और सारी डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, अ, फिलहाल जो मार्केट है काफी समय से बहुत ही बुलिश रहा है, फिर भी हमने एक बेरिश Strategy यहाँ पे बना करके उसमें अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे ऑब्टेन किया हुआ है, राइट। अगेन अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं इस Strategy को पेपर ट्रेड या फिर लाइव ट्रेड, तो आप डिप्लॉय ऑल पे क्लिक कर सकते हैं। सो, ये हो गया दो Strategy examples एंड दो Scanner examples, एक बुलिश एंड एक बेरिश। हम इस वेबिनार के Conclusion पे पहुंच चुके हैं। So relative strength, comparative relative strength study specifically आपको हेल्प करते हैं उन सेक्टर्स और स्टॉक्स को चुनने में जो कि बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। अगर आप इसके बारे में ज्यादा सीखना चाहते हैं तो अगेन मैं रिपीट करूंगा, आप हमारा प्रीवियस Relative Strength का वीडियो जरूर देखें। कंपैरेटिव Relative Strength को यूज करके आप Breakouts और, अ, Divergence दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं।
जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने इस वेबिनार में डिस्कस किए हैं वो आप एक्सटेंड कर सकते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ डाइवर्जेंस और ब्रेकआउट्स में। जैसे कि हमने यहाँ पे सिर्फ एक ही टाइप का ब्रेकआउट, अ, कवर किया हुआ है। अगर आप ब्रेकआउट कंफर्मेशन दूसरे टाइप के ब्रेकआउट्स में यूज करना चाहते हैं तो वहां पे भी आप कर सकते हैं। एंड अगेन डाइवर्जेंस में तो मैंने आपको बताया ही था, फोर अलग-अलग टाइप के डाइवर्जेंस होते हैं, वो सारे टाइप के डाइवर्जेंस आप क्रिएट कर सकते हैं streak प्लेटफॉर्म पे यूजिंग Relative Strength इंडिकेटर या फिर कोई भी और इंडिकेटर। बहुत सारे अलग-अलग टाइप के स्ट्रैटेजीज और स्कैनर्स बना सकते हैं आप इन एडवांस कॉन्सेप्ट्स का यूज करके। सो, हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए इस वेबिनार में आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया। आशा करता हूं आप सभी को ये वेबिनार बहुत पसंद आया होगा। It's a pleasure to have all of you with us towards the end of this webinar. So इस वेबिनार को यहीं खत्म करेंगे हम। मिलता हूं मैं आपसे next time. Thank you everyone, have a nice day ahead, take care.